सभी मंचासीन अतिथियों को नमन और आप सभी जो कि इस हाल में उपस्थित हैं और अपनी उपस्थिति से हम सभी को आशीर्वचन देते हुए हमारे चौरासी कोटि देवी देवताओं, भोलेनाथ बाबा और इस काशी की पवित्र परंपरा को प्रणाम करते हुए मैं बनारस लिट फेस्ट के विषय में आप लोगों से कुछ बात करना चाहता हूँ। प्रश्न उठता है कि बनारस लिट फेस्ट क्यों, कैसे? तो पहले मैं क्यों का जवाब देना चाहूंगा। साहित्य किसी भी ऐसी सभ्यता का प्रतीक है जो कि विकास के क्रम में आगे बढ़ रही है। यह हमारे विकासमान होने का प्रतीक है। साहित्य समाज को प्रभावित करता है और समाज साहित्य को प्रभावित करता है। इन दोनों का आपस में एक बहुत ही महत्वपूर्ण संबंध है। साहित्य के साथ आप देखेंगे हम लोगों ने रखा कला एवं संस्कृति। कला क्यों? कला हमारे परिष्कार को दिखाता है। कला प्राय तीन तरह की होती है, शास्त्रीय कला, लोक कला और ऐसी कला जो प्रस्फुटित हो रही है। शास्त्रीय कला जो कि नागरिक कला होती है, जिसे समाज का अभिजात्य वर्ग संरक्षण देता है। लोक कला जो जन सामान्य के बीच प्रचलित है और जन सामान्य की भावनाओं को प्रस्फुटित करती है और समय-समय पर तमाम ऐसी कलाएं विकसित होती हैं जो या तो लोक कला को या फिर शास्त्रीय कला को प्रतिस्थापित करती रहती हैं। ज्यादा बात न करते हुए मैं सिर्फ तीन बातें कहना चाहूंगा। साहित्य, कला एवं संस्कृति तीनों का मूल होता है विचार। विचार है तभी साहित्य है, विचार है तभी कला है, विचार है तभी संस्कृति है। और विचार या तो हम स्वीकार करते हैं या अस्वीकार करते हैं। विचारों का विरोध करना कहीं से भी उचित नहीं होता। और यह काशी जो कि भारत ही नहीं विश्व की पहली ब्रह्मांडीय शहर है, कॉस्मिक सिटी है, जहां पर विश्व की तमाम सभ्यताएं आकर के अपने को सम्मानित महसूस करती हैं और काशी की संस्कृति में मिल जाती हैं। काशी को हम लोग तीन प्रतीक मूलतः मानते हैं। पहला प्रतीक माँ गंगा। जैसा माँ गंगा का चरित्र है कि उसमें जो भी आता है सब गंगा हो जाता है। आप गंगा में जब जो नदी समाहित हो गई, जो भी जल के स्रोत समाहित हो गए, सब गंगा हो गए। कोई उसके बाद ये नहीं कहता कि यह कुछ और है। काशी का दूसरा प्रतीक मोक्षदायिनी भगवान शिव का स्वरूप। काशी में भगवान शिव अर्धनारीश्वर है। वह एक ऐसा संदेश देता है जिसके लिए पश्चिम जगत एक बड़ा आंदोलन चला रहा है, स्त्री विमर्श की बात करता है और कहता है कि स्त्री और पुरुष बराबर है। और इस चीज को हमारी संस्कृति 5000 साल पहले ही या उससे पहले ही स्थापित कर रही है। जो हमारे मूल देव हैं वो अर्धनारीश्वर हैं कि आधा स्त्री आधा पुरुष और दोनों मिलकर के ही एक संपूर्ण व्यक्तित्व बन रहे हैं, और वो हम इसीलिए देवों के देव महादेव हैं। काशी की तीसरी विशेषता, काशी सर्व विद्या की राजधानी है। काशी में किसी के साथ भेदभाव नहीं होता। काशी के लिए बड़ा बड़ा बड़े शंकराचार्य जितने प्रिय हैं उतने ही प्रिय अघोरी भी है। काशी के लिए हमारे मंच पे एक हमारे गुरुजी बैठे हुए हैं, पद्मश्री राजेश्वर आचार्य जी। उनकी एक बात मुझे हमेशा अच्छी लगती है और मैं कोट भी करता हूं कि काशी धाकड़ भी है, फक्कड़ भी है और अक्खड़ भी है। अगर आप काशी के साथ विनम्रता से पेश आएंगे तो वो उससे बड़ा फक्कड़ कोई नहीं है। वो किसी को भी अपनाने के लिए तैयार है, चाहे वो भूत प्रेत हो, चाहे इंसान हो, चाहे जीव जंतु हो। काशी में आप एक साड़ी की दुकान है, काशी की संस्कृति में वहां एक बैल आकर के बैठता है और कोई उसको डिस्टर्ब नहीं करता। यह काशी की पहचान है कि हम सबको जीव मात्र को उतना ही सम्मान देते हैं, चाहे वो किसी भी पद पर हो, किसी भी स्थान पर हो। काशी साहित्य कला उत्सव कैसे, KASI SAHITYA KALA UTSAV को जो आज ये स्वरूप मिला उसके सूत्रधार हमारे साथ बैठे हैं। हम लोगों ने बीज लगाया, बिरुआ रोपा। समय देखिए, किसी चीज को विकसित होने में समय लगता है। तीन चीजें मूल होती है ना, एक होता है रिसोर्स, एक होता है टाइम, सही जा रहा है नहीं जा रहा है, रिसोर्स, टाइम, और तीसरी जो महत्वपूर्ण चीज होती है वो होती है ह्यूमन रिसोर्स। रिसोर्स का ही एक पार्ट है, एक मतलब लक्ष्मी जी, एक विचार के रूप में सरस्वती जी, और एक समय जो काल है। तो सर के जुड़ जाने से जो काल की परिधि है वो कम हो गई। इस ऊंचाई को प्राप्त करने में इस बनारस लिट फेस्ट को, KASI SAHITYA KALA UTSAV को हो सकता था वर्षों लग जाता। सर ने उसका वर्षों 8-10 साल के समय को घटा करके एक साल कर दिया। इसलिए मैं दीपक मधोक सर और अशोक कपूर सर का हृदय से धन्यवाद देता हूं। विचार एक ऐसी चीज है जो सबको अपने अंदर रखनी चाहिए और अपने विचार के प्रति, अपने मूल्यों के प्रति दृढ़ रहना चाहिए, क्योंकि अगर हम अपने मूल्यों के प्रति दृढ़ नहीं हैं तो हम नकलची हो जाते हैं, और नकल कितना भी अच्छा करे असल से बेहतर नहीं हो सकता। सहमत है हमारी बात से? तो हम लोगों को असल बनना है। एक ऐसी परंपरा यहां से उठानी है जो विश्व स्तर पर यह संदेश देगी कि काशी में जो साहित्य कला उत्सव होता है वह किसी की नकल नहीं करता, वो अपनी बात कहता है और डंके की चोट पे कहता है कि हम यहां से जो फाइंडिंग निकालेंगे, जो विचार निकालेंगे, उसे पूरा विश्व स्वीकार करेगा, तभी हम वास्तविक विश्व गुरु बनेंगे। और काशी विश्व सभ्यता की राजधानी है, ऐसा शंघाई कॉरपोरेशन ऑर्गेनाइजेशन भी कहती है और ऐसा यूएन भी मानता है। और हम लोग शुरू से ही वसुधैव कुटुम्बकम की बात कहते हैं और यह बात कहते हैं कि विचार सबके अनमोल हैं, विचारों का हम सम्मान करते हैं और यहाँ से जो संदेश जाएगा वह अपने आप में अद्भुत होगा, ऐसा मुझे पूर्ण विश्वास है। आप सभी से मेरा आग्रह है कि 3 दिन साहित्य, संगीत, कला, नृत्य सब में डूब जाइए। हम न राजनीति की बात करेंगे, न हम किसी बिखराव की बात करेंगे, न हम किसी लड़ाई झगड़े की बात करेंगे, सिर्फ और सिर्फ एक बात करेंगे कि भारत कैसे विकसित हो, और उस विकसित होने की जो मूल चीज है वो हमारे विचार है, हमारी संस्कृति है। अगर हमारी संस्कृति विकसित होगी तो सारी चीजें हम अर्जित कर लेंगे। धन्यवाद। जय हिंद।